दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं cell mediated immunity. दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि जो immunity होती है बॉडी के अंदर वो मेनली दो टाइप की होती है। एक आपका cell mediated immunity, सेकंड आपका humoral immunity. Cell mediated immunity से नाम से पता चल रहा है दोस्त कि जो आपका सेल होती है बॉडी के अंदर वो आप किसको कंट्रीब्यूट करती हैं, मेडिएट करती हैं। सेल के अंदर ज़्यादातर जो जो मेन सेल होती है जो इसको कंट्रीब्यूट करती है वो होती है दोस्त टी लिम्फोसाइट, ठीक है। कुछ आपका नेचुरल किलर सेल आपके immunity का पार्ट होता है जो वो भी कुछ पार्ट में इसका इसके अंदर कंट्रीब्यूट करती है, लेकिन मेन कंपोनेंट आपको याद रखना है टी लिम्फोसाइट। और जो ह्यूमरल immunity होती है जो सेकंड पार्ट था उसको एंटीबॉडी आप मीडिएट करते हैं जो आपका बी सेल प्लाज्मा सेल से बनती है। तो वो नेक्स्ट वीडियो का टॉपिक होगा, लेकिन इस वीडियो के अंदर हम करेंगे सेल मीडिएटेड। तो सेल मीडिएटेड के अंदर इसको हम दो पार्ट में देखेंगे कि एक तो आपका जब भी हम फंक्शन की बात करेंगे ना दोस्त, आपका टी सेल कैसे काम करती है, कैसे immune system में कंट्रीब्यूट करती है, उसमें उसका स्ट्रक्चर का बहुत ज़्यादा रोल आता है। आपका कैसे कैसे स्ट्रक्चर होता है, कैसे वो होता है। और इसकी जो डिजीज़ होती हैं दोस्त इम्यूनो डेफिशिएंसी, वो भी आपका इसके डेवलपमेंट के बिना समझ नहीं सकते हम। तो सबसे पहले इसको हम दो पार्ट में करेंगे इसी वीडियो के अंदर, मतलब दो भाग के अंदर। पहले हम देखेंगे कि इसकी डेवलपमेंट कैसे हो रही है, कैसे बन रही है ये। उसके बाद इसी वीडियो के अंदर ही हम जो इसके फंक्शन है, कैसे मैकेनिज्म है, वो हम डिस्कस करेंगे डिटेल के अंदर। तो पहले बात आती है दोस्त आपका सबसे स्टार्ट कहाँ से होता है। सबसे स्टार्ट होता है दोस्तों आपका हिमेटोपोएटिक स्टेम सेल होती है बोन मैरो के अंदर, वहाँ से आपका दो टाइप की प्रोजेनेटर सेल निकलती हैं, एक माइलोइड प्रोजेनेटर सेल, एक लिम्फोइड प्रोजेनेटर सेल। जो माइलोइड प्रोजेनेटर सेल है वो जो माइलोइड ग्रुप है ऑफ सेल है वहाँ वो बनाती हैं। लिम्फोइड प्रोजेनेटर सेल आपका लिम्फोइड प्रिकर्सर सेल बनाए बनाएगी उसके बाद, और लिम्फोइड प्रिकर्सर सेल आपको तीन टाइप की सेल बनाती है, B cell, natural killer cell, T cell, ठीक है। टी सेल मेनली बनाती है, बी सेल का स्मॉल एक्सटेंट होता है और ये भी स्मॉल पार्ट में ये बनाती है। मेन होता है आपका टी सेल, ठीक है। और इनमें से आपका जो टी सेल है वो आपका थाइमस के अंदर आपका मैच्योर होता है। तो कैसे कैसे बनता है, कैसे इसका डिफ्रेंशिएट होता होता है, तो हमें पता होना चाहिए। जो आपका थाइमस के अंदर क्या होता है कि इंटरेक्शन जब आपका टी सेल पूछती है, यहाँ बोन मैरो में बनी और आपके थाइमस में पूछ गई, पूछने के बाद कैसे ये एक्टिवेट होती है हमें पता होना चाहिए। वो कैसे होती है, जो आपका थाइमिक एपिथेलियल सेल है थाइमस के अंदर, उस वो आपकी इंटरेक्ट करती हैं वाया एमएचसी कॉम्प्लेक्स, ठीक है। वो किसके किसके साथ करेगी, वो आपकी जो लिम्फोइड प्रिकर्सर सेल है, जो हमने ये वाली सेल लिम्फोइड प्रिकर्सर सेल जो आपका टी सेल के अंदर कन्वर्ट हो रही थी, वो कैसे होगी, ये वाली जो थाइमस के अंदर थाइमिक एपिथेलियल सेल है वो आपका लिम्फोइड प्रिकर्सर सेल के साथ वो इंटरेक्शन करती है। इंटरेक्शन करेगी तो दो कंडीशन हो सकती है, या तो वो M H C one complex के थ्रू इंटरेक्शन करे या वो आपका M H C two complex उसके साथ इंटरेक्शन करे। यदि एम एच सी वन के साथ यदि इंटरेक्शन करती है दोस्त, तो उस कंडीशन में आपका सेल जो बनती है वो बनती है आपका टी किलर सेल या टी मेमोरी सेल, दो टाइप की सेल बनेगी। जो आपका हम सी डी एट सेल होती है, दो टाइप की सेल बोलते हैं हम आपका लिम्फोसाइट के अंदर, C D four C D eight, जो हमने लास्ट वीडियो के अंदर डिस्कस किया था दोस्त बिल्कुल डिटेल के अंदर कि लिम्फोसाइट कितने टाइप के होते हैं, बी लिम्फोसाइट कितने टाइप के होती हैं, ठीक है। वो यदि आप इन चीज़ों से थोड़ा आपको कन्फ्यूजन हो रहा है समझने में तो वीडियो जरूर देखिएगा, उसके बाद यदि इधर आओगे ना तो आप बहुत अच्छी तरह समझ में आएगा। तो M H C one complex है वो यदि उसके साथ इंटरेक्शन किया तो क्या बनेगी आपका C D eight cell. C D eight cell भी आपका क्या होती है, साइटोटॉक्सिक सेल या किलर सेल। तो मेनली होती है साइटोटॉक्सिक या किलर सेल, दोनों सेम बात है, लेकिन कुछ टाइम आप कुछ मेमोरी सेल ही बन जाती हैं लेस एक्सटेंट के अंदर, ठीक है। वो होता है एम एच सी वन के थ्रू। यदि एम एच सी टू के साथ यदि इंटरेक्शन कर रही है तो दोस्त बनती है C D four cell. C D four cell हम स्ट्रक्चर समझाऊंगा, उससे पहले एक बार आप नाम समझिए बस। ये सी डी फोर सेल है, सी डी फोर सेल के ऊपर यदि कुछ साइटोकाइन एक्ट करते हैं, यदि साइटोकाइन के डिफरेंट साइटोकाइन के अकॉर्डिंग आपके डिफरेंट C D four cell बनती हैं। उनकी टाइप भी हम लास्ट वीडियो के अंदर देखा था, T H one, T H two, T H seventeen और टी रेगुलेटरी, ये चारों टाइप होते हैं सी डी फोर सेल के। वो कैसे डिसाइड होगा कि कौन कौन ये कब बनेगा ये कब बनेगा, वो होगा अकॉर्डिंग टू साइटोकाइन। जो साइटोकाइन इसके ऊपर एक्ट करेगा उसके साइटोकाइन के अकॉर्डिंग ये सेल बनती है। तो इसके अलावा हमें इसका स्ट्रक्चर पता होना चाहिए क्योंकि इसका मैकेनिज्म बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसका स्ट्रक्चर समझने के लिए। तो पहला जो स्ट्रक्चर की बात आती है वो आती है दोस्त आपका जो ये वाला पार्ट है, ये वाला मेन सेल है, मेन सेल। तो इसमें से आपके कुछ साइटोकाइन है, वो साइटोकाइन यहाँ से रिलीज हुए। और जो ये सी डी फोर सेल होती है, यहाँ बहुत सारे रिसेप्टर होते हैं, ये टोल सेल रिसेप्टर, ये आपका एम एच सी कॉम्प्लेक्स इधर है, ये मैक्रोफाज है, मैक्रोफाज आपका कॉम्प्लेक्स है, एम एच सी कॉम्प्लेक्स, वो इसके साथ इंटरेक्शन करेगी। इसका कुछ कंपोनेंट है एल एफ ए वन, इसका कंपोनेंट है I C M A M one, ये दोनों आपस में इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है। मतलब ये मैक्रोफाज है, ये आपका सी डी फोर सेल है। तो ये कुछ इनके सेल के सरफेस पे कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ प्रोटीन बोल दो या आपके रिसेप्टर बोल दो, वो इसके अंदर कुछ कॉम्प्लेक्स होता है, <coughs> सॉरी। तो इन दोनों में से आपके आपस में इंटरेक्ट करते हैं, उसके अकॉर्डिंग आपका सेल बनती है। ऐसे ही सेम ऐसे ही आपका सी डी एट सेल के अंदर है, कुछ सेल आपका ऐसे कुछ रिसेप्टर यहाँ पर, कुछ कॉम्प्लेक्स आपका मैक्रोफाज के अंदर या डेंड्राइटिक सेल के अंदर। तो डेंड्राइटिक सेल के अंदर एम एच कॉम्प्लेक्स के साथ इंटरेक्ट करेगा, इसके अंदर बी सेवन इसके सी डी ट्वेंटी एट से इंटरेक्ट करेगा और आपका बाद में इसके अकॉर्डिंग आपका T killer cell T memory cell बनेगी। और इससे क्या रिलीज़ होगा दोस्त, जो आपका इंटरल्यूकिन टू है वो आपका इसका रिसेप्टर होता है, वो आपका इसी से रिलीज़ होता है और फिर आपका इसमें एक्टिवेशन होने में हेल्प करता है। क्योंकि जब भी आपको सुनोगे ना कि टी सेल कैसे काम करते हैं, वो होता है with the help of macro phagocytic cell. Phagocytic cell आपका मैंने पहले डिस्कस कर चुका हूँ मैं कि फैगोसाइटिक सेल आपका प्रोफेशनल हो सकती है, नॉन प्रोफेशनल हो सकती हैं। प्रोफेशनल के अंदर आपका डेंड्राइटिक सेल आती हैं, तो डेंड्राइटिक सेल कैसे एक्टिवेट करती हैं आपस में, वो हमने इस वीडियो के अंदर देखा। ठीक है, देखा कि कुछ रिसेप्टर के साथ इंटरेक्ट करेंगे, कुछ रिसेप्टर के साथ इंटरेक्ट करेंगे और बाद में आपकी हेल्पर सेल या cytotoxic सेल बनेगी। ठीक है, तो नो जो इस नेक्स्ट वीडियो का पार्ट है वो दोस्तों इसका मैकेन इसका एक्शन है। एक्शन को हम दोस्तों इस वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो हम इसके नेक्स्ट पार्ट है cell mediated पार्ट का सेकंड पार्ट उसे डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो जो इस इसके हम देखेंगे कि जो ये सेल है T killer cell, T H one, T H two, ये कैसे immune system के अंदर एक्शन करती हैं, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है आपका, किस मैकेनिज्म से आपको जो antigen है उसको डिस्ट्रॉय करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक यदि आप अभी तक वीडियो देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को LIKE और अपने दोस्तों से शेयर भी कर सकते हो आप। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, बाय।